शुरू।
ज़्यादा धार लंबी खींची मुद्दों का
यस we are live. साथियों नमस्कार, मैं Aslam Chopdar Facebook live page पे आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज का जो लाइव है वो लगभग सभी युवाओं के मुद्दों को लेकर मैं लाइव आया हूं और जितने भी युवा साथी हैं जो लाइव मुझसे जुड़ रहे हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है कि वो जुड़े। बिल्कुल शशिकांत शुक्ला जी, पूरे दिन भर की थकान थी और बार बार मैसेज आ रहे थे कि आज का लाइव होना चाहिए, तो देवेश जी ने भी बोला कि आप लाइव ज़रूर आए, सभी लोग बहुत पूछ रहे हैं, कुछ सवाल है आप लोगों के, उनका मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा। तो मुख्य जो सवाल है वो बिल्कुल बिल्कुल सभी बातों को हम रखेंगे। देखो कुछ भर्तियों को लेके भी मैं आज लाइव कर रहा हूं। देखो 2016, 13, 11, 12 कई एग्जाम ऐसे हैं कि जिनको लेके सरकार ने अलग अलग प्रकार का जो तरीका रखा, जिसमें बहुत सारे अधिकारियों की तानाशाही की वजह से युवाओं को बार बार परेशान होना पड़ा और उनकी वजह से ही आज युवा दर दर ठोकर खाना पड़ रहा है युवाओं को। और ऐसी सिचुएशन भी आ गई है कि जिसकी वजह से वो सरकार को, जिस सरकार को युवा लेके आया वही सरकार को उसको विरोध करना पड़ रहा है। सबसे पहले मैं बात रखूंगा 2018 की जो भर्ती है, आप लोगों को पता है सभी जिला परिषदों के उनके जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की इनकी डेट आ चुकी है। लगभग लगभग जिला परिषदों में उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होंगे और आगे नियुक्तियां भी होगी। अच्छी बात यह है कि सभी युवाओं के लिए रोजगार के नए आयाम स्थापित हो रहे हैं, तब तक युवा जुड़ जाते हैं। 2018 के जो प्रमाण पत्र को लेके काफ़ी बार मुझे कॉल करते हैं, कई बार मैसेज डालते हैं, इसके संदर्भ में मैंने बात भी रखी है। और ये बात जो है, देखो सरकार का जो मंशा है 2018 के जो प्रमाण पत्र को लेके अभी तक स्पष्ट नहीं है। सरकार कभी नहीं चाहती है कि पीछे वाले जो प्रमाण पत्र है वो आगे आए, क्योंकि सरकार ये चाह रही है कि जो नई भर्ती हो किसी प्रकार से विवाद ना हो, नॉर्मल नॉर्मलाइजेशन का जो पिछली बार जो विवाद हुआ था इस प्रकार का कोई विवाद ना हो। और साथ में ए, सरकार का जो इस भर्ती को लेट करने का कारण भी यही था मुख्य रूप से कि 2018 के जो जितने भी अभ्यर्थी है, जो प्रमाण पत्र का जो इश्यू है वो खत्म हो। इस संदर्भ में मैंने बात भी रखी थी और हमने एक बात इस प्रकार रखी थी कि खास तौर से कि खास तौर से उन युवाओं को मौका मिले, एक प्रमाण पत्र एक बार यूज हो, जो पिछली बार जिन्होंने मेहनत की थी वो रह गए हैं उस, लेकिन सरकार की मंशा कम है इस मुद्दे को लेके कि प्रमाण पत्र जो पिछले बार का है। तो मेरे सभी युवा साथी से अनुरोध है कि वो इस बार तैयारी जारी रखे। एग्जाम 25 अप्रैल को होने जा रहा है, ज़्यादा समय नहीं है आप लोगों के बीच में, आप तैयारी अच्छे से करें। Reet 25 अप्रैल को हो रही है, मुख्यमंत्री जी ने भी घोषणा कर चुके हैं, तो आप मुझसे क्या पूछ रहे हो। और इसमें जो फैसला जो लेना होता है वो महावीर जयंती जयंती को लेकर बार बार लोगों के क्वेश्चन आ रहे कि महावीर जयंती है, महावीर जयंती पे किस प्रकार से ये हो सकता है। तो वो हालांकि एक ये पर्व जरूर है, इस पर छुट्टियां भी होती है, लेकिन इस पे जो भी चीज़ें हैं, मेड़ता से सुभाष जी मैं सही हूँ, रमेश जी जय लंकेश, हाँ जो मैं कह रहा था कि जो डेट को लेके बार बार क्वेश्चन कर रहे हैं, तो डेट अभी सरकार के पाले में गेंद है और सरकार का जो मूड है वो इसी टाइम के, और हमारा भी कुछ इस प्रकार का है कि एग्जाम समय पे हो, क्योंकि बहुत सारे युवा इस भर्ती की प्रतीक्षा कर रहे थे और ये भर्ती हमारे उस आंदोलन की देन है जिस आंदोलन के लिए मैंने भी 19 दिन अनशन किया था, जहां पे उस सरकार ने घोषणा की थी और घोषणा के पश्चात एक साल बाद में विज्ञप्ति निकाली है। तो युवा बहुत ज़्यादा त्रस्त थे और बहुत ज़्यादा युवा इसके खिलाफ थे कि सरकार इतना लेट क्यों कर रही है। तो आप सभी लोगों को इतने मुश्किल से ये वैकेंसी मिली है, तो हम इसको जाया नहीं होने देंगे। हालांकि सरकार की कुछ नीति में कुछ अलग प्रकार की विचारधारा की है, जिस प्रकार से भर्ती को रूल्स को उलझाने की कोशिश की गई, दो तीन प्रकार के इस प्रकार के जो नियम है, जैसे बीएड बीएसटीसी का जो विवाद था, इसमें सरकार ने जानबूझ के कुछ इस प्रकार का दखल दिया है। लेकिन संभवतः इसमें सरकार ने जो कोशिश की है हम उसको सफल नहीं होने देंगे, ये कंफर्म है। एग्जाम समय पे भी होगा और विवाद भी जल्द निपटेगा। कई लोगों के क्वेश्चन आ रहे थे कि हम लेवल सेकंड की जो तैयारी कर रहे हैं युवा साथी, कि हम फार्म भर दें या लेवल फर्स्ट का साथ भर दें। तो अभी लेवल फर्स्ट का किसी को फार्म नहीं भरना है, जो लेवल सेकंड के अभ्यर्थी है आपको लेवल सेकंड का फार्म भर दें। लेवल फर्स्ट का फार्म आपको कोर्ट भरवाएगा, आप तब भरना, उससे पहले आपको किसी को फार्म नहीं भरना है। आपको केवल लेवल सेकंड का फार्म भरना है। आप लेट मत करें, लेवल सेकंड का फार्म भर दे, किसी प्रकार से आपको रिस्क नहीं रखनी है। क्या पता 4 तारीख तक हमारा हमारे फेवर में जो कोर्ट के जो मिनट्स वगैरह आते हैं, दो तीन तारीख को, 4 तारीख को, या उससे भी लेट हो जाए, तो उसमें क्या है कि कोर्ट ये भी हो सकता है कि याचिकाकर्ता को फायदा देते हुए ऑफलाइन फार्म स्वीकार कर ले, जिस प्रकार अन्य राज्यों में भी हुआ है। लेकिन आप लोग जो बार बार पूछ रहे हैं कि क्या हम फार्म भर दें, तो बिल्कुल आप लोग कि फार्म जरूर भर दें। किसी प्रकार से एक एक इश्यू आ रहा है टीएसपी क्षेत्र के लोगों के लिए, जो फार्म भर रहे हैं टीएसपी के, टीएसपी का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो इसके संदर्भ में मैं कल या परसों तक शिक्षा मंत्री जी को अवगत कराने की पूरी कोशिश करूंगा। जो टीएसपी के जो मेरे भाई बहन हैं जो इंतजार कर रहे हैं इस मैटर में कि कहीं दिक्कत नहीं आ रही, तो ये सॉल्यूशन जल्द ही जल्द ही इसका हम इसका निपटारा करेंगे। टीएसपी का जो खासतौर से जो इश्यू आ रहा है कि टीएसपी का फार्म में कॉलम नहीं आ रहा है, तो आएगा। फार्म में गलती का कोई ऑप्शन, हाँ फार्म क्या होता है कि जो आप लोग फार्म भरते हैं वो फार्म अंतिम फार्म माना जाता है। आप चाहे कितने फार्म भरते हैं, अंतिम फार्म उसको आपका माना जाएगा। तो आपकी जो गलतियां होती है उसमें सुधार करने का आपके पास छोटी काशी बूंदी से नमस्कार प्रणाम स्वीकार करते हैं हम भी आपका। विशेष शिक्षकों के संदर्भ में मैं बात रखूंगा। अभी जो करंट जो मैटर है वो मैं रखने की कोशिश कर रहा हूं। तो जो फार्म आप भर सकते हैं। दूसरा जो फार्म की जो बात आ रही है कि एक कई लोग ये कह रहे हैं कि हम अभी भर दें, तो अभी आपको लेवल फर्स्ट का फार्म नहीं भरना है। तीसरा एक बात और आ रही है कि जो जिन लोगों ने याचिकाकर्ता के लिए डॉक्यूमेंट्स जमा करवाए थे, देखो अभी मैं सभी की लिस्ट बना रहा हूं, ये देखो मेरे पास लिस्ट रही, ये लिस्ट रही, ये लिस्टें रही, पूरे दिन से हम इसी काम में लगे हैं कि किसी प्रकार से कोई व्यक्ति रह ना गया हो, किन के डॉक्यूमेंट्स कौन से एडवोकेट के पास गए हैं, कौन सी लिस्ट कहाँ गई है, ये सारी चीजें हमारे संज्ञान में है। देखो कुछ नाम ऐड हो चुके हैं, जयपुर की जो देवेश कुमार की जो याचिका थी, इसके अलावा एक नाम और भी ऐड हुआ है, विजेंद्र कुमार के नाम से याचिका लग गई है।
विजेंद्र विजेंद्र।
तो जो हम गलती नहीं रखना चाहते, कोई भी व्यक्ति ना रह जाए, कोई एक एक दो, दो डॉक्यूमेंट भी रह गया तो वो मुझे कहेगा कि सर आप आपकी जिम्मेदारी थी और हमारी जिम्मेदारी भी है, तो उस जिम्मेदारी के तहत हम काम कर रहे हैं। और जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको हाई कोर्ट की जो साइट होती है, हाई कोर्ट की जो साइट है उस पर आपको शो हो जाएगा। आप जब हाई कोर्ट पे शो करोगे, जयपुर या जोधपुर का जो केस देखोगे, केस स्टेटस में जाओगे, आपको सारे में ग्रुप में या पेज पे जैसे भी जो मौका मिलेगा सभी का मैं डाल दूंगा, आप चिंता ना करें। 2016 की दो भर्तियां हैं, इसके संदर्भ में मेरी वार्ता चल रही है। मैंने दो तीन दिन से इस बात के बारे में बोला भी था। इसके संदर्भ में हमारे जो माननीय शिक्षा मंत्री जी है वो इस समय पॉजिटिव है। देखो लास्ट डेढ़ साल से फर्स्ट ग्रेड की जब वैकेंसी आई थी, मैंने बहुत सारी बातें बोली थी, उनके खिलाफ भी बोली थी। जो राजस्थान का युवा की जो मन की बात थी मैंने उनके सामने भी बोली थी। अब उन्होंने कहा आप इस बात को समझे, हमारे साथ हम हमारे सामने बात रखे कि क्या हो सकता है, क्या क्या बातें हैं। तो उनके सामने मैंने ये भर्तियां रखी 2016 जिसमें एसएलपी गवर्नमेंट ने लगा रखी है। उन्होंने कहा सरकार का रूल्स है, रेगुलेशन है, तो मैंने उनको समझाया कि सरकार चाहती तो युवा को डीबी में भी नहीं जाना पड़ता। मान लीजिए एक कन्वर्सेशन गैप होता है सरकार और युवा के बीच में, आम युवा के बीच में, तो उस कन्वर्सेशन गैप की वजह से सरकार तक युवा सीधा नहीं पहुंच पाता है। हालांकि आप जमीन से जुड़े हैं और ये काम कर रहे हो, लेकिन 2016 में एसएलपी की क्यों जरूरत पड़ी युवा को, सुप्रीम कोर्ट तक क्यों जा, जाना पड़ा? उन्होंने कहा इस पर विचार चल रहा है, मंथन चल रहा है और जल्द ही 2016 इंग्लिश को एक अच्छी न्यूज मिलने वाली है, क्योंकि हमारे शिक्षा मंत्री जी इस मैटर को लेके पॉजिटिव है। और 2016 साइंस मैथ के संदर्भ में भी उन्होंने मिनट्स मांगे हैं, मैंने बातें रखी है। सच बात तो ये थी कि बहुत सारे अधिकारी वर्ग के द्वारा उनको गुमराह किया गया कि इस प्रकार से हो जाएगा तो ये हो जाएगा, इस प्रकार से ये हो जाएगा, और हो सकता है सरकार की खुद की भी अंदर की कोई रणनीति हो, लेकिन 2016 इंग्लिश और 2016 साइंस मैथ की दोनों में सरकार जल्द ही कुछ अच्छा प्लान करेगी। और सबसे बड़ी बात सबसे बड़ी बात यह है कि जो मेरे पास फाइल्स थी राजरतन जी की टीम ने मुझे भेजी थी 2016 की, वो हमने फाइल पूरी उसको रीड करके उनके सामने भी रखी। हालांकि मेरे से पहले बहुत बार उनके तक पहुंच चुकी है ये बातें, हमने कोशिश भी की है। तो 2016 के जो अभ्यर्थी है उनके बारे में हम मैं कोशिश कर रहा हूँ। 2016 सेकंड ग्रेड की वेटिंग के बारे में भी हम बात नहीं रखी है, एक बार दो तीन दिन का आप मुझे समय दें, फिर मैं इस बात को रखने की कोशिश करूंगा 2016 की वेटिंग को लेके। फर्स्ट ग्रेड के बारे में उन्होंने ये कहा था कि फर्स्ट ग्रेड की जो भर्ती है वो जल्द ही ये नियुक्तियां आदेश होंगे जो 2018 की है, और तत्पश्चात फर्स्ट ग्रेड में नई भर्ती जारी की जाएगी। उनकी जो मंशा है वो 3000 पदों को उनको बढ़ा के है। उन्होंने कहा था पिछली सरकार में 3000 पद थे और इस बार 3000 से अधिक पद आएंगे। थर्ड जो बात है, आगे की जो बात है, हाँ कई लोग ये कमेंट कर रहे हैं कि लेवल फर्स्ट की तैयारी करें क्या? बिल्कुल करें आप। लेवल फर्स्ट की जो अभ्यर्थी है, जिन लोगों ने आ, कम से कम जो पिटीशन बनाया तो वो निश्चित होकर तैयारी करें। हमारी पूरी कोशिश है। देखो 90 क्वेश्चन तो सेम ही आ रहे हैं। और तीसरी बात, अब एक कई लोग ये भी पूछ रहे हैं, मैं एकदम सही हूं रुपेश जी, आप चिंता ना करें, रिप्लाई आपको कर रहा हूं। टीएसपी के बारे में मैंने बोला है लकी जी, हाँ वैधता के बारे में मैं बोल चुका हूं, उर्दू की सीट के बारे में भी जिक्र करूंगा पीके खान जी। 2021 के केस के बारे में कई लोग क्वेश्चन कर रहे हैं कि 2021 के केस में क्या चल रहा है। देखो केस मैं रोज एडवोकेट से डिस्कस कर रहा हूं, क्या पहलू हो सकता है, सरकार की तरफ से क्या हो सकता है, किस प्रकार से आगे की रणनीति होनी चाहिए, कौन कौन से ऑर्डर्स हमें इफेक्टिव है। अभी सभी जितने भी पिटिशनर है उनके डॉक्यूमेंट्स तैयार किए जा रहे हैं, उनकी ड्राफ्टिंग तैयार हो रही है और वो केस लग भी रहे हैं। तो आप सभी निश्चिंत रहे, जिन लोगों ने मुकेश जी पे विश्वास किया है, मेरी टीम पे विश्वास किया है, तो हम किसी प्रकार से पूरी कोशिश कर रहे हैं उन चीजों को लेके। दो तारीख को जो डीबी में जो केस है उसको लेके, उसके निर्णय को लेके, उनके तरीकों को लेके आपको किसी भी प्रकार से लोग गुमराह करने की कोशिश कर सकते हैं। उनको उस दो तारीख वाले केस पे लेके आपको प्रभावित नहीं होना है, ये हमारा केस नहीं है। तीन तारीख का जो केस है देवेश कुमार का और चार तारीख को जो केस है मुकेश कुमार का, उन पे हम कार्य कर रहे हैं और उन्हीं के आधार पे आप सभी लोगों को एक अच्छा मैसेज देंगे। सरवन जी बिश्नोई, इस बात को मैं लेके बात करूंगा आपसे, दो तीन दिन का आप एक बार मुझे समय दे। एग्जाम 25 को ही होगी, आप तैयारी करें, 25 को मान के तैयारी करें। तैयारी करने वाले ये क्वेश्चन नहीं करते हैं, जो घर बैठे हैं वो इस प्रकार के क्वेश्चन कर लेते हैं कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता। तो आप निश्चिंत रहे कि किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत होगी, हमारी टीम अच्छा काम कर रही है। हालांकि 11-12 घंटे मैं खुद वर्क टाइम दे रहा हूं और सुनील जी अभी उदयपुर संभाग को देख रहे हैं, महावीर जी भरतपुर संभाग को देख रहे हैं, तो जो व्यक्ति वहां पे है तो वहां पे भी संपर्क कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, हम बिल्कुल बेटी आज हर्ष का, आज बेटिया का जो जन्म, सॉरी राष्ट्रीय जो बालिका दिवस है उसके सम्मान में उन्होंने कमेंट किया, बहुत अच्छा लगा मुझे, लेकिन इस मैटर से हटके बात की है। लेकिन जो बात है आज, किसी ने एड्रेस गलत भर दिया, कोई मैटर नहीं कर रहा, कोई ज्यादा बड़ा इश्यू नहीं है। बहुत सारे लोग केयर ऑफ के एड्रेस भी डालते हैं। वैलिडिटी के बारे में मैं बोल चुका हूं, सेंटर अलग अलग नहीं आएगा दोस्तों, जो फार्म भर रहे हैं उनको बिल्कुल निश्चिंत रहे, सारे काम उसके हैंडल पे किए जाते हैं। फिर भी आपको ऐसा लगता है कि हम एक साथ दो फार्म अलग अलग भर दिए तो सेंटर कहीं अलग आ जाएंगे, तो उस प्रकार की बातें मैं आपको कह रहा हूं कि आप निश्चिंत रहे। और जितने भी अभ्यर्थी है, देखो युवा साथियों, मैं आपको बार बार इसलिए नहीं कहना चाहता कि कई लोगों को ऐसा लग सकता है कि हाँ ये मुद्दे की बात नहीं करे, कुछ अलग कर रहे हैं। जो व्यक्ति मुझे सुन रहा है हो सकता है चार तारीख से भी आगे ये केस चला जाए, आठ तारीख को लास्ट है फॉर्म भरने का। इन दो तीन दिनों में आप याचिकाकर्ता जरूर बने। इसके बाद में हमारे एडवोकेट्स भी इस चीज को रिलैक्स कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम इतना ज्यादा ड्राफ्टिंग पे टाइम ना देके अन्य काम करें, तो याचिकाकर्ता जरूर बने। याचिकाकर्ता के लिए बार बार मुझे कॉल करते हैं, तो ये नंबर जो नीचे आपको पिन किया हुआ है मुकेश जी का eight zero five eight zero nine two six four six, इन नंबरों पे आप संपर्क करके बने। याचिकाकर्ता इसलिए बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि हो ना हो कोई एक ऐसा आदेश आदेश आ जाए, कोई ऐसा आदेश आ जाए जिसकी वजह से, जैसे पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट में हुआ है, आप लोग बिल्कुल चिंता ना करें, हंड्रेड परसेंट मेरी पूरी कोशिश है। बारह लाख परिवारों का मामला है, बारह लाख अभ्यर्थियों का नहीं है, बारह लाख परिवारों का मामला है, जिसके संदर्भ में मैं अच्छा प्रयास कर रहा हूं। और हर हाल में, हर हाल में हमारी पूरी टीम तैयार रहेगी, पूरी टीम आपके लिए, आपके अधिकारों के लिए लड़ती रहेगी और हम विजय भी होंगे, क्योंकि किसी भी किसी भी निर्णय में ऐसा नहीं हुआ है कि बीएड वाले बाहर हुए। मेरा पहला प्रयास है पच्चीस तारीख का जो एग्जाम है उसमें आप लोगों को बिठाने का है, और दूसरा प्रयास है आप लोगों को नियुक्ति दिलाने का है। उन दोनों प्रयासों में अंतिम स्तर की लड़ाई लड़ने के लिए मैं खड़ा रहूंगा, मेरी टीम खड़ी रहेगी। तो आप सभी लोग, और जो लोग कुछ कई लोग ऐसे हैं जिन जिनकी बुद्धि इतनी है, वो ये सोचते हैं कुछ गलत कमेंट कर देंगे, कुछ गलत बोल देंगे तो ये बैक हो जाएगा। जितना आप लोगों के पास सम्मान है ना, उससे ज्यादा सम्मान मैं अपने पास रखता हूं। ये बात गलतफहमी निकाल देना, आपका करियर दो मिनट में खराब हो सकता है। मैं ये सोच जाता हूं कि छोटे बच्चे हैं, छोटे भाई बहन हैं, ये बात भी ध्यान रख लेना। आप किस चीज का उल्लंघन कर रहे हैं इस बात को ध्यान से करना, क्योंकि मैं डॉक्यूमेंट्स सत्य और तथ्य के आधार पर काम करता हूं, ये बात भी ध्यान रख लेना। मुझे किसी का डर नहीं है, किसी का खौफ नहीं है, मैं मेरे काम कर रहा हूं, मेरे अपने काम के से मतलब रखता हूं। टीएसपी वाला जो मुद्दा है उसको लेके मैं तीन या चार दिन में आपको पूरी कोशिश करूंगा। आप लोग बिल्कुल ना घबराए, बिल्कुल राम राम सुरेंद्र कुमार जी। और हर मुद्दों की लड़ाई लड़ने के लिए मैं तत्पर रहूंगा, मेरी टीम तत्पर रहेगी। मेरे लोकल बॉडी में चुनाव है, आप लोगों को मैं बताता हूं, नगर निकाय में चुनाव है मेरे। उन चीजों को छोड़ के मैं आज जयपुर बैठा हूं, मेरी टीम जयपुर बैठी है, उसका रीजन ये है कि मैं किसी भी प्रकार की कोई प्रकार की रिस्क नहीं लेना चाहता और किसी भी प्रकार से मैं उस चुनाव में उपस्थित इसलिए नहीं होना चाहता कि कहीं ना कहीं हम गलती ना कर दें। मैं हर प्रकार से हर पहलू पे नजर रखता हूं, चाहे मेरे तीन व्यक्ति जोधपुर रहते हैं, पहले दो थे, अब मैंने तीन नियुक्त कर दिए हैं। और दूसरा, अब एक वेटिंग रीशफल का मुद्दा आ रहा है 2018 की भर्ती को लेकर, बार बार कमेंट आ रहे हैं। देखो, जो जजमेंट के आधार पे जो फैसला लिया गया है वेटिंग रीशफल का, तो उसके आधार पे वेटिंग निकली है। अब रीशफल का दो मुद्दे होते हैं, नॉन ज्वाइनर पे वेटिंग आती है, अपात्र पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे जो उपस्थित नहीं होता है उन पे रीशफल आता है। तो ये थोड़ा चर्चा का विषय जरूर है, लेकिन अभी मैं ये चाहता हूं जितने भाई बहनों का जिनका सिलेक्शन हुआ है पहले उनकी नियुक्ति हो जाए, फिर इस पर चर्चा करेंगे। हाँ, आप सभी युवा साथी जो जुड़े हैं, कहीं और कोई आपका सवाल है तो आप जरूर रखें। रघुनंदन जी बिल्कुल हमारे वरिष्ठ जो वकील है उनकी एक टीम उतारी है। मैंने अभी तक पत्ते 3 एडवोकेट के खोले हैं, एक एडवोकेट का जो पत्ता खोलूंगा तो कई लोगों को और मिर्ची भी लग जाएगी। और रघुनंदन जी हमारे जयपुर हाईकोर्ट से काम कर रहे हैं, जोधपुर से सुशील जी बिश्नोई कर रहे हैं, और दोनों साइड से senior advocate R N Mathur ji argument करेंगे, यानी बहस करेंगे जब आवश्यकता पड़ेगी। हालांकि वो हर हियरिंग में मौजूद रहेंगे वीसी के माध्यम से। और हमारा किसी भी प्रकार से, बिल्कुल भैरव जी महाराज की जय हो, किसी भी प्रकार से हम रिस्क नहीं लेना चाहते। और एक बड़ी बात और बता देता हूं मैं आप लोगों को, कई लोग कहते हैं ना हम बीएसटीसी वाले कहीं क्या करें, भैया बीएसटीसी बंद हो रही है, ये और बता देता हूं, मैं बोलना नहीं चाह रहा था। नई शिक्षा नीति में, नई शिक्षा नीति में महेश जी बहुत अच्छा आप काम करते हैं, महेश पांड पांडु जी बहुत अच्छा काम करते हैं, मैंने एक दो जगह देखा है आपने मेरे वीडियोज को इसको डालते हैं, आप अच्छा काम करते हैं, बिल्कुल निरंतर करते रहे। ब्रिज कोर्स सरकार कराएगी। देखो उन्नीस सौ सत्तानवे अठानवे की बात ऐसा तक मुझे पूरा कंफर्म याद नहीं है, उस समय बीएसटीसी वगैरह जिन्होंने नहीं किए, बारहवीं पास वगैरह ये टीचर बन गए थे, उनको बीएसटीसी वगैरह सरकार कराती थी। ये सरकार की नैतिक जिम्मेदारी है, अपने की नैतिक जिम्मेदारी होगी, सरकार कराएगी, आप चिंता ना करें। और जो नई शिक्षा नीति है उसमें डीएलएड वगैरह ये कोर्स ये बंद हो रहे हैं, तो कई लोग ये कह रहे हैं कि क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, तो आप चिंता ना करें। जो जितनी भी नई शिक्षा नीतियों का जो जन्म हो रहा है, जो शिक्षा में सुधार के लिए हो रहा है, और शिक्षा के सुधार में कोर्ट हमारे साथ खड़े होगा, न्यायालय हमारा साथ देगा और जल्द ही सरकार आप लोगों के साथ खड़ी होगी, मेरे पूरा यकीन है। और आप लोग बिल्कुल भी चिंता ना करें। मैं बिन बताए आज लाइव आप लोगों से जुड़ा था, मैं ये चाहता हूं जिन भाइयों जिन बहनों तक ये मैसेज नहीं पहुंचा है, एक बार आप उन तक आप एक नैतिक जिम्मेदारी करते हुए आप ये सोचे कि मेरे से क्या हो सकता है, तो मैं अपने हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करता हूं, तो आप भी एक छोटे सा एक हंड्रेड परसेंट अपनी तरफ से एक छोटा सा शेयर करके वहां तक पहुंचाने की कोशिश करें ताकि उन तक वो मैसेज पहुंचे जो इससे वंचित रहते हैं। हर हाल में आप पिटिशनर बने, आप लेट मत करना। युवा साथियों, दो तीन दिन का समय है आप लोगों के सामने, उसके पश्चात क्या पता इतना समय मैं नहीं दे पाऊंगा, मेरी टीम नहीं दे पाएगी, क्योंकि हमारा जो मकसद है, देखो मैं खुद आज पूरा दिन संडे था क्योंकि हमारे तक लिस्ट भेजनी थी। एडिशनल के केस में युवाओं को जीत हुई थी पिछली बार, एडिशनल विषय मान्य होते हैं और एडिशनल को प्रभावित नहीं कर सकते। लाइब्रेरियन थर्ड का जो फर्जी डिग्री का जो मामला है उस मैटर बिल्कुल फॉर्म भर दें। फॉर्म का जब कई लोगों के मैसेज आ रहे, लिस्ट कैसे देखें, अपना नाम कैसे देखें, तो साथियों आपको नाम देखने के लिए गूगल पे जाना है, हाई कोर्ट डालना है। हाई कोर्ट जब जिसका नाम जोधपुर में है वो जोधपुर हाई कोर्ट का देखे, जयपुर है तो नंबर वगैरह सब मैं डाल दूंगा, अपने टेलीग्राम का जो चैनल है उस पर डाल दूंगा, पेज पे डाल दूंगा केस का नंबर आप डालने के पश्चात कल या परसों तक लगभग लगभग लोगों के जितने जिन्होंने डाले हुए हैं उनके आ जाएंगे, या चार या पांच दिनों में रैंडमली आ जाएंगे, आप चिंता ना करो। टीम काम कर रही है एक साथ, एक साथ हम ये चाहते हैं कि जितने याचिकाकर्ता जो बनते हैं, अब आप तो आज डॉक्यूमेंट दे गए, लेकिन एक दिन एक बंदे की पिटिशन याचिका नहीं लगती है। हम कोशिश कर रहे हैं कि दो चार और आ जाए तो उसके साथ में लगा देते हैं, तो दो चार दिन की ड्राफ्टिंग में टाइम लग जाता है, दो चार दिन कोर्ट ले लेती है। तो आप निश्चिंत रहे, किसी का भी रह भी जाता है तो उसका मैं कराऊंगा, आप चिंता ना करें। हाँ, दूसरा आप लोगों को नीचे नंबर दिया हुआ है मुकेश जी छिम्पा का, और कल से सुनील जी भी जुड़ जाएंगे जहां तक मुझे उम्मीद है। तो क्योंकि वो उदयपुर संभाग से कोई भी व्यक्ति यदि उदयपुर क्षेत्र से है, सुनील जी से मिलना चाहता है, तो सुनील जी के नंबर अभी इसमें जो नीचे कमेंट में मुकेश जी के, सुनील जी के दोनों के नंबर वगैरह मैं आपको डलवा देता हूं, तो सुनील जी के नंबर भी आप लोगों के सामने आ जाएंगे और उन सुनील जी से आप चर्चा कर लीजिए उदयपुर क्षेत्र से। हाँ, आपकी कमेंट मैं देख लेता हूं। शुक्रिया मोहनलाल जी। फोर्थ एडवोकेट कौन है, वेट करें अभी। देखो, मैं इस मुद्दे पे जब आया था, मैंने अपने घर पे बात करके आया था। मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी कि बीएड वाले जागेंगे।
मुझे पता था कि हर व्यक्ति अपने अधिकारों की लड़ाई घर बैठे लड़ना चाहता है। भगत सिंह तो बने कोई, लेकिन पड़ोसी के घर से। उस बिल्कुल ये बात सही है, जितने ज्यादा याचिकाकर्ता होंगे केस उतना ही मजबूत होगा, एक मंच तैयार हो जाएगा। तब मैंने अपने पापा से डिस्कस किया था कि हो सकता है मुझे आपके सहयोग की भी जरूरत पड़ेगी। और जिस दिन आर एन माथुर जी को मैंने हायर किया था, उस दिन बीएसटीसी वाले कोई बुरे नहीं लगते हैं दोस्तों। आप जो बीएसटीसी वाले जो कमेंट करते हैं कि बीएसटीसी वालों ने क्या बुरा किया, नहीं, आप लोगों ने कोई बुरा नहीं किया है। मैं सिर्फ रूल्स एंड रेगुलेशन की बात कर रहा हूं, रूल्स के हिसाब से काम कर रहा हूं। अगर आप गलत बोलोगे तो मैं चुप नहीं रहूंगा। इस बार जो गलत कमेंट के आ रहे हैं, हमारी पूरी टीम उनका जो उसका नोट कर रही है, जो आईपी एड्रेस है उसके आधार पे हम काम करेंगे। दोनों साथ ही डाल दो ना नंबर नीचे, पहले सुनील जी के फिर आपके, पहले आपके फिर सुनील जी के। पूरी टीम उसको काम कर रही है, बिल्कुल कोर्ट कोर्ट के अकॉर्डिंग काम कर रहा हूं। देखो मेरा एक फंडा क्लियर है, हम मैं जो भी काम करता हूं वो खुले में करता हूं, स्पष्ट करता हूं। विरोधी जरूर कहलाऊंगा, गद्दार नहीं कहलाना चाहता। जिस मुद्दे की मैं बात कर रहा हूं वो मुद्दा सच है और हकीकत में है। बीएसटीसी वालों से फिर से मैं अनुरोध कर रहा हूं, अगर आप इस मुद्दे को सोचते हुए, पहले आप वाला डालो फिर वो डालो, इस मुद्दे को अगर सोचते हुए आप अगर ये सोचोगे कि क्या होगा क्या नहीं होगा तो बैठे रह जाओगे। बीकानेर से महावीर प्रसाद जी है, महावीर प्रसाद काशनिया, उनके नंबर चाहिए तो मुकेश जी को कॉल करके आप ले लेना। कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट 2017 में लग रहा है, बिल्कुल तैयार हो रहा है, उसके 2017 में कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लग रहा है, जिसके बारे में अब ये जो कमेंट में जो नंबर है, जो पहले वाले मुकेश जी छिम्पा से है, जिसको नया याचिकाकर्ता बनना हो, इसकी प्रोसेस पूछनी हो, मुकेश जी छिम्पा से बात करें। और दूसरे नंबर है जो उदयपुर संभाग के हमारे प्रभारी है, वर्तमान में उदयपुर भी क्षेत्र में गए हुए हैं सुनील जी, उनसे बात करें। धन्यवाद सुभाष जी। बिल्कुल जो टीएसपी क्षेत्र की सीटें खाली थी पिछली बार लेवल फर्स्ट में, उन लोगों को फिर से मैसेज देना चाह रहा हूं, इस बार सीटें खाली नहीं रहनी चाहिए, आप लोग अगर काम करेंगे तो।
कई लोगों को लगता है कि एनसीटी की जो गाइडलाइन के अकॉर्डिंग मैं बात नहीं कर रहा हूं, हम कोर्ट के आधार पे काम करेंगे और कोर्ट को कोई पागल नहीं बनाएगा, कोर्ट के हिसाब से कार्य होगा। मेड़ता नागौर से बिल्कुल। तो बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी लोग जुड़े, आप सभी लोगों ने मेरे विचार को सुनने की कोशिश की है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर कोई सवाल है तो एक बार रखे। 2018 की वैलिडिटी के संदर्भ में मैं बात रख चुका हूं दोस्तों। जय श्री कृष्णा। बिल्कुल देवेश जी धौलपुर से भी चल के आए हैं, पूरा टाइम दे रहे हैं। ये देवेश जी बैठे हैं, यही है मुख्य याचिकाकर्ता। और एक याचिकाकर्ता को अगर आपको दिखाऊंगा तो आपको लगेगा यार क्या कर रहा है, पूरे दिन फोन पे लगा रहता है। मुख्य मुकेश कुमार जी, इतने फोन आते हैं फिर भी आराम से बात देते हैं, हर किसी को आराम से जवाब देते हैं। और अगले वीक में फर, फरवरी में फरवरी के फर्स्ट वीक में बाड़मेर क्षेत्र में पहुंच रहा हूं मैं आप लोगों के बीच में। बिल्कुल फतेहपुर सीकर तो मैं आऊंगा छब्बीस को, चूरू जाते वक्त चूरू जा रहा हूं छब्बीस को। देवेश से, धौलपुर से देवेश से संपर्क करें आप सभी लोग से। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। बिल्कुल स्टे हटा लिया 2016 का। अन्य कोई जवाब है तो कोई टीम देख रही है हमारा, मैं वो भी रख लेता हूं क्योंकि मैं कई बार कमेंट्स नहीं पढ़ पाता हूं। हाँ, लेवल प्रथम में बीएड वाले 100% बैठेंगे, पूरी कोशिश है मेरी सभी अभ्यर्थियों को बिठाने की। फिर से मैं इस बात को, हनुमानगढ़ साहित्य दो तारीख के बीच का लगभग बनेगा कोई प्रोग्राम तो मैं बता दूंगा हनुमानगढ़ का। पेज पे आप बने रहे, मेरे पेज पे जुड़े रहे, जहां पे भी जाने का प्रोग्राम होगा। मारवाड़ तो मैं बिल्कुल आना चाहता हूं, काफी दिन हो गए हैं। बाड़मेर पहुंचूंगा, बाड़मेर के सारी चीजें मैं आप लोगों के सामने रख दूंगा एक बार मैं मेरा फाइनल हो जाए, क्योंकि मैं पहले मेरा जो सबसे ज्यादा फोकस है वो केस पे है। थोड़ा और बोलूं, मजा आ रहा है रमेश जी, अरे लंकेश जी मजा तो आप ही लेते हो, हम तो केवल कोई बातें ही रख सकते हैं। भर्ती खराब, किसी को लगता है भर्ती खराब हो रही है तो बढ़िया वो कर दे, पढ़ाई करो ना, क्यों देखते रहते हो फालतू में। जितने भी अभ्यर्थियों के नाम आ रहे हैं वो चेक कर लेंगे, और जिनके नहीं आएंगे वो भी मेवाड़, बिल्कुल मेवाड़ घूमने आऊंगा दोस्तों। मेवाड़ अभी है, सुनील जी है, पापा ने साथ देने का वादा किया है, उस आधार पे जो कमेंट आया था। अलवर भी पहुंचूंगा मनोज जी जल्दी, कल भी बात आई थी, बिल्कुल पधारेंगे।
नहीं, फतेहपुर से निकलूंगा, रुकने का प्रोग्राम नहीं है। सुबह शायद तक आठ नौ बजे फतेहपुर पहुंच जाऊंगा, पाँच बजे निकल जाऊंगा छब्बीस को, और उसी टाइम वापस आ जाऊंगा। आपसे जरूर मिलने की कोशिश करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी लोग जुड़े। आप कॉल कर लेना फतेहपुर से जो भी है, टोंक भी आएंगे बिल्कुल। पालाराम बालूराम बालूपाल जी जुड़े हैं अभी, लेकिन अभी मैं जाने का समय हो गया। दो हज़ार सोलह के संदर्भ में अच्छी न्यूज़ बताइए बालाराम जी, आप देखना। भूदेव जी कॉल कॉल कर लेना आप मुझे। सूरतगढ़ बिल्कुल, सूरतगढ़ मेरा कर्मस्थली रहा है और मेरी सिस्टर भी सूरतगढ़ पहन आई हुई है। सूरतगढ़ के अभ्यर्थी युवा साथियों से शायद तक जानते भी होंगे उनके बारे में। चलो, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग जुड़े। मज़ा आ रहा है सतपाल जी, मज़ा मुझे भी आता है आप लोगों से जुड़ के। सच में मुझे अच्छा लगता है कि मैं मुझे हम जब डिस्कस करते हैं पूरी टीम, वो ये कहते हैं कि बीस मिनट से बड़ा लाइव नहीं होना चाहिए, लेकिन आपका प्यार स्नेह जो सम्मान मिलता है वो पता नहीं चलता कि बीस मिनट तो पता ही नहीं चलता, बीस मिनट तो कब की चली जाती है। जयपुरी बैठा हूं भाई लोग, जयपुरी भी आओ, जयपुरी बैठा हूं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोग जुड़े। प्रतापगढ़ का, उदयपुर का और डूंगरपुर बांसवाड़ा या प्रतापगढ़, इन तीनों में से कोई एक का टूर होगा। टीएसपी क्षेत्र में दो टूर होंगे अभी और लगातार दो दिन के, तो मैं आप लोगों को अवगत करा दूंगा। आप सभी लोग जो जुड़े हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद। एक उदयपुर का होगा, एक टीएसपी क्षेत्र का होगा। जोधपुर तो बहुत बार आता रहता हूं, आऊंगा तो इस बार अवगत कराऊंगा। बाड़मेर बिल्कुल आऊंगा, किसी में दम है तो देख लेना। बहुत बहुत धन्यवाद।